पिछले साल भारत में हुए जी-20 शिखर सम्मेलन के समय भारत और कनाडा के बीच एक विवाद पैदा हुआ, कूटनीतिक तनाव और चरम पर पहुंच चुका है। तो वहीं भारत और कनाडा दोनों देशों ने एक दूसरे के राजनयिकों को देश से निकालने का आदेश भी दे दिया है। अब ख़ालिस्तान समर्थक हरदीप सिंह निज्जर की हत्या की जांच को लेकर भारत और कनाडा के बीच चल रहे इस विवाद ने उस समय एक गंभीर रूप ले लिया जब कनाडा ने दावा किया कि उसने अपने यहां तैनात छह भारतीय राजनयिकों को निष्कासित करने का फैसला लिया है। अब इनमें कनाडा में भारत के उच्च आयुक्त संजय कुमार वर्मा भी शामिल थे। अब देखिए, हालांकि भारत ने कनाडा के आरोपों को खारिज करते हुए इस बात का दावा किया था कि उसने खुद ही अपने राजनयिकों को वापस बुलाया है, लेकिन भारत और कनाडा के बढ़ते विवादों के बीच कहीं ना कहीं भारत से कनाडा पढ़ने जाने वाले स्टूडेंट्स यानी कि बच्चों की शिक्षा पर काफी ज्यादा प्रभाव भी पड़ने वाला है, इसका असर भी देखने को मिलेगा। और यदि आंकड़ों की बात की जाए तो साल 2013 से 2023 के बीच भारत से कनाडा जाने वालों की संख्या बत्तीस हजार आठ सौ अट्ठाईस से बढ़कर एक लाख उनचालीस हजार सात सौ पंद्रह के आसपास पहुंच गई है। अब कनाडा इंडिया के डिस्प्यूट के बीच एजुकेशन के लिए जाने वाले स्टूडेंट्स पर क्या कुछ असर होगा, आज उसी को लेकर हम लोग बातचीत भी करने वाले हैं कि स्टूडेंट्स के पास आज अब इस कंडीशन में क्या कुछ ऑप्शंस हो सकते हैं, और आज इसी को लेकर हम बात करेंगे। तो मेरे साथ एम एस अदिति विजय जुड़ी हैं। अदिति, आपका बहुत बहुत स्वागत है पंजाब केसरी में।
Thank you so much ma'am, pleasure to be here.
ji स-, Ji thank you. इसके साथ ही मेरे साथ मिस्टर कपिल दीक्षित जुड़े हैं, इंटरनेशनल सर्टिफाइड करियर काउंसलर हैं आप। आपका बहुत बहुत स्वागत है पंजाब केसरी में sir.
Thank you ma'am, thank you.
जी, तो चलिए इस चर्चा को थोड़ा सा और आगे बढ़ा लेते हैं और अदिति आपसे इसको लेकर शुरुआत करेंगे। देखिए, डिस्प्यूट को लेकर हम बात कर रहे थे, तो क्या कुछ लगता है कि स्टूडेंट्स की एजुकेशन पर क्या कुछ असर पड़ सकता है?
Well ma'am, education पे असर पिछले एक साल से दिखाई तो दे ही रहा था and the applications have fallen, मतलब पिछले uh, साल के मुकाबले इस साल लगभग तीस साल तीस परसेंट का रिकॉर्डेड फॉल देखने को मिला है एंड एक्चुअल फॉल इससे ज्यादा भी हो सकता है।
ji.
एंड uh, अगर हम बात करें कि सिर्फ एप्लीकेशन ड्रॉप में, तो बच्चों ने अलग कंट्रीज को भी सिलेक्ट करना शुरू कर दिया है। और हमारे पास जो अ, एक इंडिविजुअल फर्म होने के या रिसर्च पोर्टल होने के नाते जितना भी हमारे पास डेटा एकत्रित हुआ है, उसको देखते हुए हमें ये मालूम, अ, मतलब हमने ये एनालाइज किया है अपने डेटा से कि एक्चुअल में ये ड्रॉप 50% तक का इंटेंट में भी चला गया है। यानी पेरेंट्स, स्पेशली फीमेल स्टूडेंट्स के जो पेरेंट्स हैं, वो इसको अ, अ, बहुत डिफरेंट पर्सपेक्टिव से देखते हुए अदर ऑप्शंस भी एक्सप्लोर कर रहे हैं।
राइट। जी, क्या कुछ कहेंगे मिस्टर दीक्षित?
I would agree to Aditi. Aditi बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। इंटेंट में जो चला गया, जब हम काउंसलिंग करते हैं बच्चे की और बच्चा जब हमारे पास आता है तो जो एक तो होता है नंबर डेटा से दिखता है जो एनालिटिक्स बोलते हैं, और एक जो बच्चे का इंटेंट है, नहीं मुझे जाना ही नहीं है, let me look for other options, मुझे दूसरे कंट्रीज का ऑप्शन दे देते हैं, मुझे जर्मनी भेज दीजिए, इटली भेज दीजिए, या मेरे को लेट्स से किसी और कंट्री का ऑप्शन देना है, वो बहुत ज्यादा हो गया है अभी।
जी।
और देर आर अदर कंट्रीज जिन्होंने इस बेसिस पे अच्छा ऑफर्स, स्कॉलरशिप्स और आ, काफी सारी अच्छे अट्रैक्टिव ऑफर्स भी इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को देने चालू कर दिए हैं और जहां इंडियंस जा भी रहे हैं। So correct me Aditi if I am wrong on the data that you are saying is absolutely right. Intent वाला बात बहुत ठीक है, बिल्कुल ठीक बात है, इंटेंट बहुत चेंज हो गया है।
जी अ, तो ये जो abroad studies को लेकर जो एक सिस्टम बना हुआ है तो इसका क्या कुछ प्रोसेस रहता है अदिति? मतलब स्टूडेंट्स को किस तरीके से इसे फॉलो करना रहता है?
मैम देखिए, सबसे पहले तो हम कंटेंट रिसर्च करते हैं बच्चे की इंटेंशन के अनुसार कि कौन से प्रोग्राम्स अवेलेबल हैं। देखो, बीटेक के लिए हमेशा कनाडा एक सुपर बेस्ट ऑप्शन नहीं होती थी पहले भी, लेकिन हमने ये देखा कि management programs, STEM courses, just like the sister country to US, हमने ये देखा कि कनाडा में इस टाइप के बच्चों की ज़्यादा डिमांड रहती है।
जी।
अ, लेकिन फी के बहुत सारे सेक्शंस हैं मैम। देखो, अब बच्चा सिलेक्ट करता है low budget college, medium budget college और हाई प्रोफाइल कॉलेजेस। अब इसमें कनाडा के पास बहुत वैरायटी है। इस वैरायटी को इस समय अ, इसके कंपटीशन में सर्व करने के लिए अभी हमने देखा आयरलैंड बहुत अपकमिंग कंट्री है, न्यूजीलैंड तो ऑलवेज था ही। At the same time France ने जो अपने बायलैटरल्स में थर्टी थाउजेंड इंडियन स्टूडेंट्स को फेवर करने का एक फैसला लिया था a few months ago, that has also given an edge to France over Canada. And इसमें मैं एक uh, खासकर फ्रांस नहीं, आई थिंक कपिल सर भी अगली अग्री करेंगे मेरी बात से कि एक्चुअल में यूरोपियन कंट्रीज को ओवरऑल बहुत बेनिफिट हुआ है इसी स्टेप से। लेकिन बच्चों की हॉट डेस्टिनेशन आज भी कनाडा है कॉस्ट इफेक्टिविटी को देखते हुए। लेकिन अ, मतलब मेरे अकॉर्डिंग बीटेक के और साइंस बैकग्राउंड के जो काफी बच्चे हैं उन पे बहुत कम इम्पैक्ट रहेगा इसका।
जी। सो मिस्टर दीक्षित, एक सवाल मेरा आपसे है कि ये जो भी स्टूडेंट्स हैं abroad studies के लिए अप्रोच करते हैं तो उनका मैक्सिमम जो स्टूडेंट्स हैं उनका एज फैक्टर क्या रहता है, और अधिकतर बॉयज ज्यादा कनाडा एजुकेशन के लिए अप्लाई करते हैं या फिर girls?
See, I would answer it in a different manner. First of all I say कि आपने पूछा प्रोसेस क्या रहता है, तो प्रोसेस पे थोड़ा सा बात और ऐड कर देता हूँ।
ji. जी। जी।
प्रोसेस में आजकल काफी सारा साइकोमेट्रिक टेस्टिंग हो गया है जो ये डिसाइड करने में हेल्प करता है कि बच्चे को ये कोर्स लेना चाहिए।
जी। ट्रू।
उसके बाद जब वो कोर्स आइडेंटिफाई कर लेता है, फिर उसकी कंट्री, ऐसा जैसा अदिति ने कहा, बजट के हिसाब से आइडेंटिफाई होती है, बिकॉज हर कंट्री का budget, living expenditure, weather conditions उन पे डिसाइड होती है।
अब आते हैं एक रेशियो पे। तो there are two types of candidates going abroad from India. Number one, immediately after class twelfth, जो लोग ग्रेजुएशन करने जाते हैं, और एक सेकंड सेगमेंट होती है विच इज आफ्टर ग्रेजुएशन, जो लोग पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए जाते हैं।
After graduation, right.
बहुत सारा बच्चा इंडिया से मैनेजमेंट पढ़ने भी जाता है, या बहुत कोर्सेज है वहाँ पे, एम आई एम ऑफर होता है, मास्टर्स इन मैनेजमेंट ऑफर होता है, एम एस ऑफर होती है, उसके लिए भी जाता है। तो जी आर ई जीमेट बहुत पॉपुलर एग्जाम्स हैं जो कि ग्रेजुएशन के बाद लिखे जाते हैं। और अगर हम ट्वेल्थ की बात करते हैं तो सेट एक बहुत पॉपुलर एग्जाम है जो यूएस कंट्रीज एक्सेप्ट करती है, यूएस एक्सेप्ट करता है, लेकिन बहुत सारे कंट्रीज सेट स्कोर को एक अच्छा वैलिड पॉइंट मानते हैं स्कॉलरशिप्स के लिए। तो ये दो सेगमेंट होती है। As far as boys and girls ratio, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट बात हो जाएगा बताना कि बॉयज एंड गर्ल रेशियो क्या रहता है, क्योंकि आजकल बहुत ज्यादा मात्रा में फीमेल कैंडिडेट्स भी बाहर जा रहे हैं एंड पेरेंट्स आर विलिंग कि वो उसको ट्वेल्थ के बाद भी अगर भेजने तो भेज देते हैं, दे आर ओपन माइंडेड. तो वो रेशियो तो
मतलब these days like people's like people are highly interested to go abroad. तो मतलब इन दैट पर्टिकुलर सिनेरियो की अगर हम बात करें तो uh, मतलब डोंट यू थिंक सो कि मतलब ज्यादा क्रेज अब्रॉड एजुकेशन को लेके है कंपैरेटिवली टू इंडिया? मतलब बीइंग इंडियन, मतलब इंडिया में रह के एजुकेशन लेना से ज्यादा क्रेज Foreign एजुकेशन को लेकर है। क्या कुछ लगता है, स्टडी ज्यादा अच्छी है या फिर क्रेज ज्यादा बड़ा है?
देखिए दो बातें हैं। हाँ नहीं, दो बातें हैं। एस्पिरेशन लेवल्स जो है by and large middle class में नीचे तक परकोलेट कर गई है, नंबर वन। नंबर टू, जो हाईली इंडिया की प्रॉब्लम है कि बहुत पॉपुलेशन डेंसिटी है, जिसके कारण आई आई टीज, आई आई एम्स, एन एल यूज, ये टॉप इंस्टीट्यूट्स कुछ गिने चुने हैं, इनमें एडमिशन लेना थोड़ा सा डिफिकल्ट भी होता है। एक लार्ज नंबर ऑफ डेटाबेस का कैंडिडेट बैठता है उसमें।
Right.
अब नेक्स्ट लेवल पे मुझे एक अच्छा कल्चर चाहिए, अच्छा लिविंग चाहिए, उसके लिए बच्चे को लग, पेरेंट को लगता है यार इसको मैं बाहर भेज देता हूँ, he will get a good culture, good exposure और एक अच्छी लिविंग मिल जाएगी इसको, जो शायद यहाँ पे बहुत सीवियर कंपटीशन के बाद मिलती है। तो ये एक फैक्टर है जिसके कारण वो एस्पिरेशन लेवल आजकल मिडिल क्लास में परकोलेट कर गई है कि बाहर भेजने का जो कल्चर है वो बहुत बढ़ गया है।
Right right right. Aditi, आपने जैसे कि कहा कि अब्रॉड एजुकेशन से रिलेटेड ही हम बात कर रहे थे, तो अदर देन कनाडा मतलब और ऐसी कौन सी कंट्रीज हैं जिस पर आपके हिसाब से, क्योंकि देखिए आप लोग इस चीज को रन कर रहे हैं, स्टूडेंट्स को आप लोग आगे प्रोसेस करवाते हैं अब्रॉड एजुकेशन के लिए, तो व्हाट डू यू थिंक कि मतलब कौन सी कंट्रीज ऐसी हैं जो अफोर्डेबल हैं स्टूडेंट्स के लिए, जहाँ पे वो स्टडीज के लिए जा सकते हैं?
मैम देखो, अ, एक बात मैं सर की बात में ज़रूर ऐड करूँगी क्योंकि I think this is going to very far audience. And एक चीज़ मैं ऐड करूँगी कि पार्ट टाइम नौकरी एक बहुत बड़ा पैरामीटर है।
Right.
पार्ट टाइम नौकरी अ, बाहर के देशों में ओपन होती है एज अ परमिट, एंड ज़रूरी नहीं है कि वो आपको यहाँ पे बहुत कन्वीनियंटली मिल जाए। प्लस हमें मिल भी जाती है, कुछ हमारे यहाँ पर इंटेंशन भी लगता है कि बच्चों की कि हमें कहाँ पे मिलेगी, कैसे हमें फाइंड आउट करनी पड़ेगी, कौन से एनजीओज हमें वेलकम करना चाहते हैं, कहाँ पे हमें गुड पे आउट मिल सकता है। So in India these things are very difficult at the moment.
And the government is also looking at it from a different perspective. Government इसके ऊपर काम कर रही है, लेकिन it is a little far off dream, मतलब काफी समय के बाद ये इम्प्लीमेंट हो सकता है। अभी के लिए देखा जाए तो कॉस्ट इफेक्टिव होने के साथ साथ आपके घर वालों पे प्रेशर भी ना आए और आपके ऊपर कोई लोन एज सच अगर चल भी रहा है तो वो कन्वीनियंटली बिल्कुल सॉल्व हो जाए और अ, भरा जाए in a span of time. ऐसी कंट्रीज देखने को मिली हैं जिसमें सिंगापुर का बहुत बड़ा एक राइज देखने को मिला है पिछले ढाई साल में।
जी।
और अभी अभी कनाडा का जो ये कंट्रोवर्सी है उसको उसको देखते हुए Singapore is also coming up with a new policy and this is I mean the talks are on. New Zealand हमेशा एक सस्ती ऑप्शन थी आपके लिए एंड ल्यूक्रेटिव ऑप्शन भी मैं कहूँगी क्योंकि वहाँ पे जॉब अपॉर्चुनिटीज भी हैं एंड समटाइम्स ऑस्ट्रेलिया का सिस्टर कंसर्न वीजा भी आपको मिल जाता है alongside. Europe becomes the hot destination क्योंकि फ्रांस ने ओपन करा, इटली ने फ्री एजुकेशन ओपन कर दिया है, जर्मनी ने अपने पब्लिक यूनिवर्सिटीज में लो लोएस्ट मतलब नेग्लिजिबल फी के साथ प्रोग्राम्स लॉन्च किए हैं with English taught programs, not only purely German taught program, मतलब सिर्फ जर्मन में ही नहीं, आप अंग्रेजी में भी पढ़ सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ Dubai as a pathway destination, अगर यूके जाना है लो कॉस्ट पे तो पहले आप dubai के थ्रू जा सकते हैं एंड उसके बाद यूके या फ्रांस की किसी यूनिवर्सिटी के अंदर परमानेंट एडमिशन लेकर उसके ऊपर बात कर सकते हैं।
राइट। एक क्वेश्चन कहीं ना कहीं लोग अ, ये भी है कि लोगों के दिमाग में एक माइंडसेट है या फिर इसे हम मिथ कह लेते हैं कि Foreign से जो भी स्टूडेंट्स हैं वो चाहे जो भी डिग्री लेके यहाँ पे वापस इंडिया लौट के आते हैं तो कहीं ना कहीं जो जॉब अपॉर्चुनिटीज हैं वो उनके लिए कई बार घट भी जाती हैं। तो क्या कहेंगे इस पे, क्योंकि कई लोग हैं जैसे ग्रेजुएट की डिग्री लेके आ रहे हैं या कोई मास्टर्स करके आ रहे हैं या फिर कोई मैनेजमेंट कोर्स करके आ रहे हैं, तो अगर इंडिया में जॉब अपॉर्चुनिटी की बात की जाए तो स्टूडेंट्स के दिमाग में एक आजकल एक ये भी मिथ चल रहा है कि हमें जो पैकेज वी आर एक्सपेक्टिंग वो हमें इंडिया में नहीं मिल पाएगा।
मैम इसके लिए मैं अ, अपना आंसर कंप्लीट करके एक पर्सपेक्टिव कपिल सर का भी डेफिनेटली चाहूँगी, बट मेरे आंसर में मैम अ, इसके दो दो पहलू होंगे।
जी।
अ, हमारे देश में अगर हम एक मैट्रिक्स को स्टडी करें जिसके अंदर हम एमएनसीज की रिक्वायरमेंट्स को थोड़ा सा भी एनालाइज करके देखें, जो कि आई थिंक आज की जेनजी और यंग जनरेशन नहीं करती।
राइट।
साइलेंट क्विटिंग साइलेंट क्विटिंग एक बहुत बड़ा मुद्दा है। उसके लिए शायद हमें एक अ, एक सेपरेट एपिसोड चाहिए होगा। बट संक्षिप्त में कि हम उतना ही काम करेंगे जितना हमारे बॉस ने हमें कह दिया, ये एक इंटेंशन है।
राइट। जी।
दूसरा, लाइफस्टाइल अपग्रेडेशन एक बहुत बड़ा थॉट प्रोसेस है आज की जनरेशन का, लेकिन इन सारी चीजों में हमने कहीं भी स्किल सेट्स इंप्रूव करने की बात नहीं करी।
हमारे देश में आज यूथ अपने स्किल सेट्स को इन्हांस करने के लिए एक माइक्रो एफर्ट भी नहीं डाल रहा। एंड अभी एक रिसर्च हुई है, अ, मेरे पास उसके पूरे रिजल्ट्स तो नहीं है सैंपल के, लेकिन मैं आपको एक थोड़ा सा ओवरव्यू जरूर दूंगी कि हमने जो अपने रिसर्च करी अपने ही डेटा पे, we found out that people are only three percent in the entire application segment जो अब्रॉड में अप्लाई कर रहे हैं, उनमें से मात्र तीन परसेंट के पास actual presentable certified skill sets हैं।
राइट। जी। राइट।
ये एक बहुत, it's a big cause of worry.
Right, right, true.
इसमें अदिति को ऐड करता हूं मैं।
जी।
देखिए, एक एक्सपेक्टेशन मिसमैच होता है। When I have studied at, let's say, a country outside India, I have paid a different kind of a fee structure, which is which is not in my currency. There is a load of conversion also. तो मैंने वहां ज्यादा फी पे किया है, वहां का कल्चर मैंने दो साल देखा। अब मैं वापस इंडिया आता हूं अगर और मैं उसी कल्चर को एक्सपेक्ट करूं तो गलत हो जाता है। मैं उसी पेमेंट को एक्सपेक्ट करूं तो गलत हो जाता है, because now I am expecting this in rupees, I am spending in dollars, I am expecting the payouts in rupees in my country, which is an expectation mismatch.
True.
वो गलती है। तो आप बिल्कुल ठीक बोल रहे हो, ये एक मिथ है, ऐसा नहीं है, वो हमारा सोच का, हमारा पर्सपेक्टिव गलत बन गया।
Right. Exactly. Like we are going for abroad for the education purpose, then when we are coming back, then we are expecting कि हमें उस अकॉर्डिंग ही पैकेज मिले। एंड इंडिया की करेंसी की बात करें तो रुपीस में है और कहीं ना कहीं उसका एक मेजर इम्पैक्ट भी देखने को मिलता है। जी।
इसीलिए लोग वापस नहीं आते हैं, फिर वहीं सेटल होने का प्लान बनाते हैं।
That's true, खर्चा, I mean,
जी अदिति, आप कुछ कह रहे हैं?
that's true, क्योंकि रुपीज रुपीज में ही खर्चा है, तो अ, आप देखिए कि खर्चा भी रुपीज में है तो इनकम भी रुपीज में है। अगर आप खर्चा डॉलर में कर देंगे तो आप अ, कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि हमारे देश में तो अभी रुपी है।
हाँ,
Right, right, right.
<laughs>
That's true. So एक क्वेश्चन ये भी था कि जो वीजा के लिए अप्लाई कर रहे हैं फिलहाल, उनके लिए भी बड़ी एक अ, चिंता बढ़ गई है, अ, मतलब क्योंकि लगातार जो डिस्प्यूट चल रहा है वो कहीं ना कहीं एक वीजा को लेकर एक बड़ी प्रॉब्लम, एक बड़ी टेंशन दे रहा है लोगों को। क्या कहेंगे मिस्टर दीक्षित?
मैम
देखिए, जैसे जैसे जिन जिन कंट्रीज का प्रॉब्लम आएगा, ऑफ कोर्स ये दिक्कत वहां आएगी, but then if everything in past is clean and let's say we have shifted our focus to different countries, and those countries which are welcoming Indian students, we are shifting our focus to those countries and look for opportunities there, then I think ये प्रॉब्लम नहीं रह जाती है।
right. जी अदिति।
मैम अ, इसमें एक बहुत बड़ा अ, आप एक साल से स्टडी करिए हाई कमीशन के रिस्पॉन्सेस को, अ, और हमारे देश के जो एजेंट्स हैं वो थोड़े डिस्करेज्ड भी हैं मैम, क्योंकि हमने पिछले एक साल में जब last Trudeau announcement in the month of again last October 2023 में आई थी, उसके पश्चात इतना मेजर पैराडाइम शिफ्ट हो चुका है मेंटालिटी में ही कि हमारे पास विंडो ही one third of the time open होती है।
जी। जी।
of the High Commission. तो um, अब इसकी ऑब्जर्वेशन तो एजेंट्स की है, I am not sure how the High Commission would react to it, but हमारे एजेंट्स द्वारा जितना ऑब्जर्वेशन है that one third of the period window open रहती है, which means कि अगर तीस दिन खुली रहती थी तो अब दस दिन खुली रहती है, तो उसमें आप कितनी ही एप्लीकेशन प्रोसेस कर लोगे। So that is also from the end of High Commission. But I think bilaterals overall in trade are okay, but in terms of education, because हमारे देश का काफी you know उनके पर कैपिटा में एक कंट्रीब्यूशन है इंडियन स्टूडेंट्स का, तो I think that will majorly impact the economy of Canada in in a slight you know dented way.
जी।
लेकिन देखने को मुझे ऐसा लगता है कि स्टूडेंट स्पेक्ट्रम में एक डिक्लाइन बहुत ही शार्पली दिखता है हमें। ऐसा नहीं है कि हम कह सकते हैं ऐसा नहीं था वैसा नहीं था, बहुत शार्पली डिक्लाइन दिखता है हमें एक साल से पिछले।
राइट। राइट। सो चलिए इस बार अब इस फिलहाल जो है इस चर्चा को एक बार क्लोजिंग नोट की ओर ले चलते हैं। तो एक बार क्लोजिंग नोट हम लोग लेना चाहेंगे, क्या कुछ कहेंगे मिस्टर दीक्षित स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि अभी देखिए डिस्प्यूट चल रहा है, लेकिन आप लोगों का स्टूडेंट्स के लिए क्या कुछ मैसेज रहेगा?
सी, स्टूडेंट्स को सिर्फ इतना सा देखना है कि yes there are certain cases जहाँ डिस्प्यूट्स आते हैं, पहले भी आए पास्ट में भी।
जी। जी।
हमको सिर्फ इतना सा देखना है कि if not this country, अगर हम बहुत खुश नहीं है इस कंट्री से, तो बहुत सारी कंट्रीज हैं ग्लोब में जहां, जैसे अदिति ने अभी बताया, न्यूजीलैंड है, एक बहुत अच्छा नया डेस्टिनेशन है, यूरोपियन कंट्रीज हैं, वहां हम जाके स्टडी ले सकते हैं।
जी। जी। यूरोपियन कंट्रीज है, right.
बहुत सारी कंट्रीज ऐसी हैं जहां पे इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को बहुत बहुत ही सब्सिडाइज रेट पे ट्यूशन फीस पे वेवर्स मिलते हैं, वहां हम पढ़ सकते हैं। अगर हमारा लैंग्वेज अडेप्टेबिलिटी अच्छा है, हमारा वेदर अडेप्टेबिलिटी अच्छा है, तो we can go and study in many countries across the globe.
Right.
I mean it's a big globe, we can just put a finger and we can study anywhere. It's just the right exposure that you have to take, and then I mean, it's your choice whether you come back or not, but I always say come back to India, serve here, and then give something to your country also.
Right. Right, true, very true, very true. जी अदिति, क्या कुछ कहेंगे क्लोजिंग नोट में, क्या कुछ मैसेज देना चाहेंगे?
My closing note is that we are Indians, we are uh, we are adjustable everywhere. We can study anywhere, and Ireland will definitely open a new wing for us because uh, Ireland में मैनेजमेंट और साइंस दोनों के बैलेंस्ड कोर्स प्रोग्राम्स हैं एट वेरी नॉमिनल कॉस्ट्स।
Right. Right.
तो हमने देखा बहुत अच्छा राइज एक साल में देखा हमने आयरलैंड को। तो एक तरीके से रास्ते में ही कनाडा के एक आयरलैंड पड़ जाता है, जिसमें मुझे लगता है कि बच्चे ज्यादा इंटरेस्टेड uh, हैं इस समय। And uh, by and large, we can adjust anywhere, and the research is getting advanced more and more. And Indian students, जैसे सर ने बताया, uh, we are given actually um, you know one point up than others because हमारी भाषा की अडेप्टेबिलिटी बहुत अच्छी है।
Right.
Given the language background of Hindi and Sanskrit, our mouth parts are very well massaged. हम कोई भी दुनिया की लैंग्वेज बहुत कन्वीनियंटली बोल सकते हैं और हर प्रोनाउंसिएशन बहुत क्लियर करते हैं, तो हमारे को डेफिनेटली एक अपर एज मिलता है।
Exactly. True. राइट. चलिए, thank you so much mister Dikshit and miss Aditi for joining us. बहुत अच्छा लगा आप लोग Punjab Kesari के साथ जुटे और साथ ही साथ uh, हमारे साथ जो हमारे दर्शक हैं उन्हें भी आज बहुत कुछ सीखने को मिला। तो फिलहाल आज का जो uh, हमारा टॉपिक है कनाडा और एजुकेशन को लेकर, कनाडा और इंडिया के बीच में जो डिस्प्यूट डिस्प्यूट चल रहा है एजुकेशन को लेकर, एक बड़ा मसला चल रहा है, तो हमने उस पर तो चर्चा कर ली। लेकिन अगर आंकड़ों की मैं बात करूं या फिर आंकड़ों पर एक बार नजर डालें तो पिछले दो दशक के दौरान कनाडा के जो यूनिवर्सिटीज हैं तो वहां पर जो इंडियन आवेदक हैं उनकी संख्या 5800% बढ़ी है और कनाडा में भारतीय मूल के लोगों की बड़ी आबादी भी है और इनमें भी अधिकतर लोग पंजाब से हैं और भारतीय मूल के सबसे ज्यादा लोग टोरंटो में रहते हैं और आंकड़ों के मुताबिक टोरंटो में करीब पांच लाख भारतीय हैं। आप फिलहाल स्टूडेंट्स के पास कनाडा से बढ़ते विवाद के बीच और ऐसे कई ऑप्शंस हैं जहां वो एजुकेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, अब्रॉड जाकर एजुकेशन ले सकते हैं। अब फिलहाल देखने वाली बात ये होने वाली है कि कनाडा और भारत का ये जो विवाद है ये आगे कहां तक जाता है, ये तो आने वाला वक्त ही तय कर पाएगा। हालांकि भारत और कनाडा के बीच बढ़ रहे तनाव की वजह से कनाडा ने अपने वीजा नियमों में अभी तक किसी प्रकार के कोई बदलाव की अभी तक तो घोषणा नहीं की है। फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहिए Punjab Kesari Rajasthan. नमस्कार।